मजलिस सहाबा सीरीज़ में हम आपका इस्तकबाल करने जा रहे हैं। बात हमारी चल रही थी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में। हज़रत अबू बकर सिद्दीक हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी शख्सियत बनाई थी कि हुक्मरानी में आपने लोगों को जो नई नई सहूलतें आपने फराहम की और नए नए अंदाज के डिपार्टमेंट्स आपने बनाए, नए नए लोगों के अंदर सहूलतों के लिए अलग अलग शोबाजात आपने कायम किए। उससे पहले के जो खुलफा थे, जो खलीफा थे अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला को, उनको उतना मौका ही नहीं मिला कि इतने नए नए काम कर सकें। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको एक लंबी मुद्दत अता फरमाया था। इस लंबी मुद्दत में आपने दुनिया वालों को एक नए अंदाज के शोबे दिए, एक नए अंदाज के डिपार्टमेंट दिए, जो कि उस वक्त राइज नहीं थे और लोगों के दरमियान उस वक्त वो मालूमात में नहीं थे। इससे पहले उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खलीफा बनने से पहले जो फौज थी वो रजाकाराना तौर पर थी कि भाई साहब कराम हैं, आप राजी हुए, आप राजी हुए, आप राजी हुए, आप आ गए, आप आ गए, आप आ गए, यानी सब लोग रजाकाराना तौर पर उसमें शरीक हो रहे हैं। कितने लोग उसमें शरीक हो रहे हैं? बाकायदा तौर पर उनका नाम रजिस्ट्रेशन के तौर पर नहीं है और मुस्तकिल वो लोगों को इस काम के लिए मुंतखब नहीं किया जा रहा है। इस जंग में इन्होंने शिरकत किया, नेक्स्ट जंग में वो शिरकत करेंगे, उसके बाद फलां करेंगे, फलां करेंगे, यानी मुनज़्ज़म तौर पर तरतीब के साथ वहां पर एक फौज का सिस्टम नहीं था। ये लोग फौज है और इनका काम फलां है।
इनको इसके लिए तरबियत दी जाएगी, इनको अलग से रखा जाएगा, इनको तनख्वाह दी जाएगी और इनका नाम रखा जाएगा, इनका नाम लिखा जाएगा, इनका नाम पूरा रजिस्टर मेंटेन होगा। इस तरह का System Omar बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह तआला से पहले नहीं था, लेकिन आपने बाकायदा एक फ़ौज का सिस्टम यानी मुतारफ़ कराया। ये फ़ौज है, ये फ़ौज में फ़िक्स लोग हैं, ये लोग इसे तैयारी करेंगे, ये लोग फलां का फलां जगह रहेंगे, फलां चीज़ें खाएंगे, इनके नाम ऐसे रहेंगे, इनकी तनख्वाह ऐसी होगी। यानी आज जो फ़ौज का सिस्टम है कि उसमें आदमी जाने के बाद उसका हो जाता है और फिर उसकी यानी रोज़ी रोटी की जिम्मेदारी हुकूमत की हो जाती है, तो वहाँ पर भी Omar बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला ने फ़ौज की रोजी रोटी की ज़िम्मेदारी यानी हुकूमत पर ले ली। क्या आपको दूसरा काम नहीं करना है, बस इसी के लिए आपको वक्फ हो जाना है, यानी मुस्तकिल तौर पर फौज की शक्ल आपने दे दी, जो कि उससे पहले ऐसा नहीं था। अब फिर इसी तरह यानी फौज तो वो है जो मतलब बड़े बड़े दुश्मनों से लड़ती है और दुश्मनों का मुकाबला करती है, ये उसके लिए तो है। तो उमर बिन ख़त्ताब ने अपने यानी मदीने के और मक्के के और आसपास के इलाके के छोटे छोटे मसाइल को हल करने के लिए Police का डिपार्टमेंट भी आपने मुतारफ़ कराया कि भाई बड़े काम करने वाले अलग लोग हैं छोटे छोटे काम करने वाले अलग लोग हैं, किसी को पकड़ कर लाना है, किसी को कैद में रखना है, किसी के पास जाना है, किसी के पास आना है, तो उसके लिए महकमे Police को भी आपने मुतारफ़ कराया। इसी तरह यानी Omar बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु के से पहले यानी कासिद निकलता था, यानी किसी को मैसेज पहुंचाना है, किसी को डाक पहुंचाना है, तो एक आदमी निकलता है और निकल कर रास्ते में वो आराम करता है, थकने के बाद फिर वो जो है सोता है, फिर उसके बाद निकल कर फिर जाता है, फिर वह खाता पीता है, फिर निकलता है, फिर आगे बढ़ता है। तो एक ही आदमी वो चाहे वो 50 किलोमीटर हो, 100 किलोमीटर हो, 200 किलोमीटर हो, एक ही आदमी सफर करते आता था। ऊँट पर या घोड़े पर अकेला ही वो सफर करते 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 जा रहा है। तो बीच में कई मरतबा उसको थकान की वजह से आराम भी करना पड़ता, सोना भी पड़ता, खाना भी पड़ता। तो इस तरह यानी मैसेज यहाँ से निकलकर यहाँ तक पहुँचने में काफी देर हो जाती थी, काफी ताखीर हो जाती थी। तो Omar बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह अन्हु ने डाक के सिस्टम को जो एक आदमी का यहाँ तक पहुँचा सिस्टम था, देखा कि भाई ये ज्यादा वक्त पर काम नहीं कर रहा है, भाई यहाँ से कोई खबर लेकर निकल रहा है तो जो है यानी जिसको पहुँचा जा रहा है काफी ताखीर हो रही है, काफी लेट हो रहा है। तो आपने किया कि भाई यहाँ से यहाँ तक इसको पहुंचाना है खत, तो बीच में यहाँ एक यहाँ एक सराय कायम करेंगे, यहाँ एक सराय कायम करेंगे, यहाँ एक सराय, यहाँ एक सराय, यहाँ एक सराय, यहाँ एक सराय, यानी बीच में चौकियाँ कायम की। यहाँ से घोड़ा लेकर आदमी यहाँ तक पहुंचेगा, यहाँ पर पहले से ऑलरेडी एक तैयार घोड़ा और आदमी रहेगा, वो इसको पहुंचाएगा, वो यहाँ आराम करेगा, फिर यहाँ से नया आदमी लेकर यहाँ पर पहुंचेगा, फिर यहाँ नया आदमी रहेगा, यहाँ नया घोड़ा नया आदमी, यहाँ से लेकर फिर यहाँ निकलेगा। तो मतलब यानी मुख्तसर सी मुद्दत में मैसेज खत यहाँ से निकल यहाँ तक बड़ी आसानी से पहुँचना शुरू हुआ।
ये अलग बात है, खर्च तो बढ़ जाएंगे कि भाई यहां तक पहुंचने के लिए दस घोड़ों का इस्तेमाल किया गया, दस लोगों का इस्तेमाल किया गया, लेकिन हुकूमत ने उसको बर्दाश्त किया। मैसेज पहुंचाना है, हुक्म पहुंचाना है, खत को पहुंचाना है, तो यहां से यहां आने तक वो ताज़ा दम रहता है। फिर यहां से निकलकर जो आदमी नहीं वो ताज़ा दम निकला हुआ है, घोड़ा ताज़ा दम है, सरपट दौड़कर यहां यहां से यहां से यहां तक पहुंचने में काफी जो है सहूलत के साथ मैसेज आगे तक पहुंचना शुरू हुआ। और ये System Omar बिन खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु ने जो है ईजाद किया। इसी तरह भाई मदीने में कितने लोग हैं, मक्के में कितने लोग हैं, मुसलमान आपस में ताइफ में कितने हैं, फलां कितने हैं, यानी ऐसे ही एक अंदाजन लोग शुमार करते थे। बाकायदा मुनज़्ज़म तौर पर काउंटिंग का सिस्टम नहीं था। तो Omar बिन खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु ने लोगों को काउंट करना, मर्दुम शुमारी इसको हम कहते हैं, यानी कितने लोग हैं तमाम के तमाम की काउंटिंग रजिस्टर के अंदर होना, मक्के में कितने लोग हैं पूरे नाम रजिस्टर में आना, मदीने में कितने लोग हैं पूरे रजिस्टर में नाम आना, ताइफ में कितने लोग हैं यहाँ पर रजिस्टर में आना, तो तमाम के तमाम मुसलमानों के नामों को रजिस्टर करना शुरू किया, मर्दुम शुमारी शुमार कर, शुरू कर दी कि भाई कितने लोग हैं और अंदाजा कैसे होना चाहिए, कैसे मालूम होना चाहिए मर्द कितने हैं, औरतें कितने हैं, बच्चे कितने हैं, नौजवान कितने हैं, उन तमाम के तमाम को सिस्टमेटिकली जो है उन तमाम को यानी शुमार करना शुरू किया, जिसको हम मर्दुमशुमारी कहते हैं। उससे पहले ऐसा नहीं था। Omar बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ने देखा कि भाई <clears throat> आबादी बढ़ते जा रही है और जो जिस शहर में हम रह रहे हैं वो शहर तंग दामनी के शिकार होते जा रहा है। तो आपने देखा कि भाई ऐसे ही छोड़ देंगे तो लोग यहां से गांव से निकलेंगे, ये शहर में आ जाएंगे और पूरे शहर में शहर में शहर में आते जाएंगे। जाहिर बात है मत शहर में वसाइल ज्यादा होते हैं गांव के मुकाबले में, तो आदमी गांव से निकलकर शहर में आता है और एक शहर में जो है लोग काफी बढ़ते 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 जाएंगे तो आबादी बढ़ जाएगी। तो आपने क्या किया, मुख्तलिफ जगहों पर बड़े बड़े शहर बसाना शुरू किया कि भाई तुम यहां से यहां तक आने के बजाय ये तुम्हारा बड़ा शहर होगा, तुम यहां से यहां तक आ रहे ना तो ये तुम्हारा बड़ा शहर होगा, ये तुम्हारा बड़ा शहर होगा। तो बड़े बड़े शहरों को बसाया ताकि वहां पर उनके वसाइल जनरेट कर सकें, उनके वसाइल को वहां पर पैदा कर सकें, लोगों को दूर दूर तक आने की जरूरत ना पड़े, अपने करीब के शहरों में मुंतकिल होकर जो उनकी जरूरियात हैं वो पूरा कर सकें और अपनी जिंदगी को आगे बढ़ा सकें। तो इस तरह Omar बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने शहर बसाना शुरू किया। यानी फिर उसके बाद काम तो बहुत हैं, इंशाअल्लाह फिर अगले दरस बताएंगे। लेकिन देखिए आप, मुनज़्ज़म तौर पर एक लीडर यानी पूरे मुल्क को बदल सकता है।
पूरा पूरी अवाम मिलकर किसी मुल्क को बदल नहीं सकती, लेकिन एक लीडर पूरे मुल्क को बदल सकता है। उसकी सोच, उसका नजरिया, उसके प्लानिंग्स और उसका जो है यानी लोगों के सामने प्रेजेंट करना, ये एक कौम को अगर अच्छा लीडर मिल जाता है ना तो कौम की हालत बदल सकती है। एक मोहल्ले का लीडर पूरा मोहल्ला बदल सकता है, लेकिन मोहल्ले के पूरे लोग मिलकर मोहल्ला नहीं बदल सकते। एक गांव का लीडर, एक शहर का लीडर, एक सूबे का लीडर, एक मुल्क का लीडर अपने जो जो जिसका वो लीडर बना हुआ है पूरों को बदल सकता है, लेकिन पूरे मुल्क के लोग मिलकर अपने मुल्क को बदल नहीं सकते हैं। तो ऐसा लीडर उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह की शक्ल में उनको मिला था, जिसकी वजह से इतनी ज्यादा तरक्कियां सहाबा कराम को देखने मिली और पूरे के पूरे सहाबा कराम ने आपके इन सहूलियात से भरपूर आपने फायदा उठाया और दुनिया वालों को बताया कि सिस्टम Police का ऐसे होता है, फौज का ऐसे होता है, डाक का ऐसे होता है, शहरों को बसाने का तरीका ऐसे होता है, डैम बनाने का तरीका ऐसा होता है। डैम भी आपने अलग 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 जगहों पर बना दिए, जहां पर पानी आके जो है बह कर जा रहा है, बस निकल कर चले जा रहा है, आपने उसको रोकने का सिस्टम बनाया कि पानी कहाँ रोकेंगे, अगर कहाँ रोकेंगे तो पानी ज्यादा रोक सकते हम, और कहाँ रोकेंगे तो लोगों को ज्यादा हम फायदा पहुंचा सकते। पूरे की पूरी इंजीनियरिंग माशाअल्लाह उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ने वहां पर मुतारफ़ कराई। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम तमाम को भी ऐसे लीडर नसीब फरमाएं, अल्लाह हम तमाम को भी ऐसे लीडर के अंडर में रहने की तौफीक अता फरमाएं। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।